आज की इस video का टॉपिक है कि why we need RMS value. RMS value की हमें क्यों जरूरत होती है किसी एसी सिस्टम में। तो पूरी video को यदि आप ध्यानपूर्वक देख लेते हैं तो आप अच्छे से समझ जाएंगे। इंटरव्यू में भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो वहां पर आपको क्या जवाब देना है वो भी आपका अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो आइए देख लेते हैं। देखिए, RMS value जो होता है इसका फुल फॉर्म होता है root mean square value. यह जो होती है यह केवल और केवल एसी सिस्टम में ही हमारा RMS value होता है, डीसी सिस्टम में नहीं होता। उसका कारण यह होता है कि यदि हम डीसी सिस्टम की बात करें तो डीसी सिस्टम में देखिए इस तरह से सीधे सीधे एक स्ट्रेट लाइन चलती है। इसमें जहां पर जो वैल्यू होगी वही वैल्यू यहां पर, वही वैल्यू यहां पर, वही वैल्यू यहां पर, हर जगह पर वही वैल्यू होगी। मान लीजिए यहां पर अगर 24 वोल्ट की यदि हमारी बैटरी है तो 24 वोल्ट ही यहां पर भी होगा, 24 वोल्ट यहां पर, 24 वोल्ट यहां पर, 24 वोल्ट यहां पर, हर जगह पर वो वोल्टेज जो है हमारा वह एक ही रहेगा, इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। लेकिन यदि हम एसी सिस्टम की यदि बात करें तो एसी सिस्टम कुछ इस तरह से होता है। इसमें क्या होता है कि फ्रीक्वेंसी होती है, इसमें फ्रीक्वेंसी नहीं होती है, इसीलिए इसमें किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होता है। लेकिन जो हमारा एसी होता है उसमें फ्रीक्वेंसी होती है। अब फ्रीक्वेंसी होने के कारण यह पॉजिटिव में और नेगेटिव में दोनों मान इसके आते हैं। जब वह पॉजिटिव में जाता है तो उसका प्लस में मान रहता है और जो नेगेटिव में आता है तो उसका मान नेगेटिव में हो जाता है। इसीलिए जो फ्रीक्वेंसी होती है उसको हर्ट्ज में कितना है भारत का फ्रीक्वेंसी, 50 हर्ट्ज पर सेकेंड, मतलब 50 बार वो प्लस में 50 बार वो माइनस में जाती है। अब यहां पर देखिए, यहां पर कुछ अलग वैल्यू होगी, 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 हर जगह पर अलग अलग वैल्यू होगी। तो बात यह हुई कि मान लीजिए कि कोई हमारी मोटर है, यदि हमें इस मोटर का पावर निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे। यहां पर क्या है, ये जैसे हमारी जो वोल्टेज है वो एग्जैक्ट है, वहां पर या करंट है वो हमारी एग्जैक्ट है, उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं हो रहा है। लेकिन जब हमारी एसी सिस्टम की बात आती है तो वहां पर हर जगह पर जब वोल्टेज और करंट हमारी परिवर्तित होती रहती है, यहां पर कुछ अलग वोल्टेज होगा, यहां पर कुछ अलग करंट होगा, यहां पर कुछ अलग करंट होगा, तो यहां पर करंट का जो मान है जो वह बदलता रहता है। उसकी वजह से जब हमें कहीं पर भी पावर निकालना होता है, P is equal to V into I, तो वोल्टेज और यह जो हमारा करंट होता है, यह जो वैल्यू है हमारी, अगर वो हमें एग्जैक्ट मिल जाती है तो वह तो हमारा पावर निकल आएगा आराम से। लेकिन एसी सिस्टम में क्या होता है, हर जगह पर इसकी वैल्यू अलग-अलग होती है। ठीक, अब यहाँ पर जब अलग-अलग वैल्यू है तो अब आपने जिस वक्त आपने वोल्टेज या करंट को आपने कैलकुलेट किया उस समय वो हो सकता है यहाँ पर हो, यहाँ पर हो, यहाँ पर हो। इसीलिए आप जब देखते होंगे कि इसका करंट का मान बदलता रहता है, वोल्टेज का मान बदलता रहता है, तो इसीलिए दिक्कत ये हो जाती है कि आपको सही वैल्यू मिल नहीं पाएगी। सही वैल्यू जब नहीं मिल पाएगी तो आप सही से पावर कैलकुलेशन नहीं कर पाएंगे, जिससे आपको सही से पता नहीं चल पाएगा कि उसकी पावर कितनी है। एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लीजिए 10 एम्पियर की यदि आपकी करंट ले रही है मोटर, तो 10 एम्पियर हो सकता है जिस वक्त आपने करंट लिया वो वैल्यू वो इस समय यहाँ पर हो, उस थोड़ी देर के बाद यहाँ पर 11 एम्पियर हो जा रहा हो, यहाँ पर आठ नौ ही एम्पियर हो जा रहा हो, कुछ इस तरह से उसका मान बदलता रहता है। तो हमें इसीलिए RMS value की जरूरत पड़ती है, क्योंकि देखिए इसमें क्या होगा कि यह जो हमारी वैल्यू निकलेगी यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर जो वैल्यू निकलेगी, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ये सब जगह पे जो हमारी वैल्यू निकलेगी, इसमें हमें करना क्या होता है, जो RMS value होती है उसको निकालने के लिए जो यहाँ पर जो वैल्यू हो, यहाँ पर जो, यहाँ पर, यहाँ पर, ये सारी जो वैल्यू है, इन सारी वैल्यू को हम वर्ग कर देंगे और जो वर्ग आएगा उसका हम एवरेज निकाल लेंगे। ठीक है, सबसे पहले इन सभी मानों का हम स्क्वायर कर देंगे, जो वैल्यू आएगी उन, उन सभी का हम एवरेज निकाल देंगे और उन सभी का एवरेज निकालने के बाद उसका जब हम रूट निकालेंगे तो हमारी एग्जैक्ट में हमारी RMS value हमें मिल जाएगी, क्योंकि उस वैल्यू में इसका भी मान होगा, इसका भी, इसका भी, इसका सभी का मान होगा। लेकिन जब आप मान लीजिए 10 एम्पियर आपने काउंट कर लिया, मान लीजिए टंग टेस्टर से आपने निकाला 10 एम्पियर, तो वहां पर क्या है, वो जो 10 एम्पियर है वह 10 एम्पियर एग्जैक्ट उसी जगह का होगा जहां पर उस वक्त आपने लिया होगा करंट। अब अगले समय वह करंट बदल गया होगा तो वह वैल्यू आपकी गलत हो जाएगी। लेकिन जब आप RMS value निकाल करके करेंगे तो RMS value जब निकालते हैं तो उस वक्त क्या होता है कि सभी जो जितने भी मान होते हैं सभी मान का वर्ग होता है और उसके बाद उसका एवरेज निकाल करके उसका रूट निकालते हैं। उससे क्या होगा कि सभी जो वैल्यू है वो उसमें इंक्लूड हो जाती है और एक एग्जैक्ट वैल्यू हमें मिल जाती है जो कि RMS value के रूप में होती है। इसीलिए हम RMS value का यूज़ करते हैं किसी भी मोटर की या, या किसी भी उपकरण की जो पावर होती है उसको निकालने के लिए। अगर हम RMS value का उपयोग नहीं करेंगे तो एग्जैक्ट में हमें पता नहीं चल पाएगा कि जो उस इक्विपमेंट की जो पावर है वह कितनी है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि RMS value की हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है और यह कहाँ से निकाला जाता है, कैसे निकाला जाता है और इसकी क्या उपयोगिता है। इंटरव्यू में यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप इस चीज़ को अच्छे से समझा सकते हैं कि RMS value की हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है। तो video अगर अच्छा लगा हो तो video को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे उनको भी ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाए। तो आज के इस video में बस इतना ही। नमस्कार दोस्तों।